दोस्तों Chrome browser एक ऐसा ब्राउज़र है जो सभी एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर आता है, लेकिन कभी दोस्तों आपने सोचा है इस Chrome browser के अंदर ऐसे ऐसे खतरनाक सेटिंग है, ऐसे खतरनाक फीचर हैं जो आपके फ़ोन की बैटरी बैकअप को इतना ज़्यादा बढ़ा देंगे ना कि एक बार आप चार्ज करोगे आपके फ़ोन का जो बैटरी है वो तीन दिन तक चलेगा एक बार चार्ज करने पर। सिर्फ आपको करना क्या होगा, Chrome browser के अंदर जो खतरनाक फीचर दिए हुए हैं उसे आपको बंद करना है। सही सुना गाइस आपने, अभी तक आप लोग अपने फ़ोन के Chrome browser से सिर्फ ब्राउजिंग किए होंगे, लेकिन आज आप Chrome browser से अपने फ़ोन की बैटरी बैकअप को बढ़ाने वाले हैं, जिसे देख करके दोस्तों आप खुद चौंक जाएंगे। तो उसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, अगर आपके फ़ोन का बैटरी हेल्थ खराब है, बैटरी बैकअप बहुत ही बेकार हो गया है, एक दो दिन भी नहीं चल रहा है, तो इस video को बस लाइक कर दो और कंटिन्यू गाइस इस video को देखते रहो। तो आइए दोस्तों मैं आपको Chrome browser के वो सभी हिडन फीचर के बारे में बता देता हूं जिससे आप अपने फ़ोन की बैटरी बैकअप को इतना ज़्यादा बढ़ा देंगे कि एक बार चार्ज करने पर लगभग दोस्तों तीन दिन तक आपके फ़ोन का जो बैटरी है वो चलने वाला है। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, अपने फ़ोन का जो Chrome browser है इसे ओपन कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहला सेटिंग करने के लिए ये जो तीन डॉट दिया है इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको आ जाना है सेटिंग के अंदर। अब सेटिंग के अंदर आएंगे तो सबसे पहले नंबर का जो सेटिंग है वो आपको यहाँ पर ऊपर ही देखने को मिल जाता है, जो कि सिंक करके है, आप यहाँ पर देख लीजिए। अभी जो सिंक है दोस्तों आप देखेंगे तो यहाँ से ऑन हो रखा है और जो सभी चीज़ें हैं दोस्तों वो आपके फ़ोन में बार बार यहाँ पर आप देख लीजिए सिंक एवरीथिंग, यानी कि जितना चीज़ है ना दोस्तों वो बार बार आपके फ़ोन में लोड हो रहा है। तो इससे दोस्तों आपके फ़ोन का जो बैटरी है वो काफ़ी तेज़ी से यूज़ होता है। तो उसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, इस सेटिंग को यहाँ से बंद कर देना होगा। इससे दोस्तों आपका कोई भी नुकसान नहीं होगा। इसे बंद करने के बाद आपको यहाँ से जो टिक मार्क ये सब दिए हुए हैं इसे आपको यहाँ से हटा देना है। अगर आप चाहते हैं आपके फ़ोन का जो बैटरी है वो लंबे समय तक चले तो ऐसे में आपको इस सेटिंग को बंद ही करना होगा, ठीक है। ये पहले नंबर का सेटिंग हो गया। उसके बाद आपको यहाँ से बैक करना है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, दूसरे नंबर का सेटिंग। दूसरे नंबर का सेटिंग करने के लिए आपको प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी के अंदर आ जाना है। यहाँ पर दोस्तों आपको दूसरे नंबर का सेटिंग देखने को मिल जाता है सेफ ब्राउजिंग। अब सेफ ब्राउजिंग दोस्तों क्या है, बहुत लोग इसका नाम पहली बार सुन रहे होंगे या फिर बहुत लोग इसे इस्तेमाल भी करते होंगे, लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं इससे आपके फ़ोन का जो बैटरी बैकअप है ये भी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंक्रीज होता है, बहुत ज़्यादा बढ़ता है। कैसे, मैं समझाता हूँ। आप दोस्तों अगर ये जो सेफ ब्राउजिंग है इसे बंद करके रखेंगे तो ऐसे में दोस्तों आपके क्रोम ब्राउजिंग में जब भी आप ब्राउजिंग करेंगे तो कोई भी ऐसे खतरनाक एप्लीकेशन आपके फ़ोन में ऑटोमेटिक इंस्टॉल हो जाएगा, जिससे।
आपके फ़ोन का जो बैटरी है वो बोल सकते हो ना इतना तेज़ी से ड्रेन होगा कि आपको पता ही नहीं चलेगा, क्योंकि ऐसे खतरनाक एप्लीकेशन हमारे फ़ोन के बैकग्राउंड में इतना ज़्यादा रन करते हैं कि पूरा बैटरी खत्म हो जाता है। तो उसके लिए दोस्तों आपको करना क्या है, इसे इन्हेंस्ड प्रोटेक्शन पर सेट करना है। जैसा कि आप देख लीजिए ये नया नया फीचर यहाँ पर लॉन्च किया गया है, बहुत लोग इसे स्टैंडर्ड प्रोटेक्शन पर यूज़ कर रहे होंगे, तो आपको इसे इन्हेंस्ड प्रोटेक्शन पर सेट करके रखना है, जिससे आपके Chrome browser में कोई भी ऐसी खतरनाक ऐप ना आए जो आपके फ़ोन के बैटरी बैकअप को ख़राब कर दे, समझ रहे हो। तो इसे आपको यहाँ से ऑन कर लेना है। इसे ऑन करने के बाद आपको यहाँ से बैक करना है। बैक करने के बाद दोस्तों अब तीसरे नंबर का जो सेटिंग है वो यहाँ पर देखने को मिल जाता है नोटिफिकेशन। अक्सर दोस्तों बहुत लोगों के फ़ोन में मैंने देखा है जब भी वो नोटिफिकेशन पैनल को नीचे करते हैं ना भाई, भर भर के Chrome browser का नोटिफिकेशन यहाँ पर देखने को मिलता है। अब जितना नोटिफिकेशन दोस्तों यहाँ पर आता है समझ लीजिए उतना ज़्यादा आपके फ़ोन का जो बैटरी है वो यूज़ हो रहा है। ये जो फीचर है ना दोस्तों ये सबसे बेकार है, क्योंकि आपके फ़ोन में पहली बात तो भर भर के नोटिफिकेशन भेजता है और दूसरी ये आपके फ़ोन के बैटरी को काफ़ी तेज़ी से ड्रेन करता है, काफ़ी तेज़ी से ख़त्म करता है। तो आपको सिंपली करना क्या है, इस सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर जितने भी नोटिफिकेशन की सेटिंग आपने ऑन कर रखे हैं वन बाई कर कर आपको सभी सेटिंग को बंद कर देना है, जैसा कि आप देख लीजिए, ठीक है। इसी प्रकार से आपको इस सेटिंग को ऑन करके कभी भी नहीं रखना है, नहीं तो इतना ज़्यादा नोटिफिकेशन आपके फ़ोन में आएगा कि आपके फ़ोन का जो बैटरी है वो देखते देखते ही ख़त्म हो जाएगा। यानी यही होगा, सुबह चार्ज करोगे 100%, शाम होने से पहले ही आपके फ़ोन का जो बैटरी है वो 0% पे हो जाएगा, समझ रहे हो। तो इस सेटिंग को आपको यहाँ से बंद करके रखना है। तो तीन सेटिंग दोस्तों हमने यहाँ पर Chrome browser में कर लिया। अब जो फोर्थ नंबर का सेटिंग है उसे करने के लिए आपको Chrome browser के ऊपर इस प्रकार से क्लिक करना है और यहाँ पर आई बटन के ऊपर आपको आ जाना है, ठीक है। अब यहाँ पर आएंगे तो थोड़ा सा आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको बैटरी सेवर देखने को मिलेगा, ठीक है। इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और ये दोस्तों आप देख लीजिए नो रिस्ट्रिक्शन पर सेट है। इसका मतलब ये है कि भाई Chrome browser आपके फ़ोन की बैटरी को अनलिमिटेड यूज़ कर सकता है, उसकी कोई भी लिमिट आपने यहाँ पर सेट ही नहीं किया है। तो ऐसे में दोस्तों आप खुद सोचिए आपके फ़ोन का जो बैटरी है वो कैसे मतलब लंबे समय तक चलेगा जब आप उसका लिमिट ही नहीं सेट किए हैं। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर कई ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, आप देख सकते हैं। तो इसे आपको रिस्ट्रिक्ट बैकग्राउंड ऐप के ऊपर क्लिक कर देना है, जिससे Chrome browser आपके फ़ोन के बैकग्राउंड में ना चले और आपके फ़ोन का जो बैटरी है वो लंबे समय तक चले, समझ रहे हो। तो इस सेटिंग को आपको ज़रूर से ज़रूर यहाँ पर कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ से बैक करना है। अब दोस्तों बात करेंगे फिफ्थ नंबर की सेटिंग की। ये जो फिफ्थ नंबर का सेटिंग है इसके बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। उसके लिए बस आपको थोड़ा सा नीचे आना है। यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिल जाता है install apps from unknown sources.
इसके बारे में दोस्तों हो सकता है कई लोग जानते हो, लेकिन I know दोस्तों बहुत ही कम लोग इसे जो है बंद करके रखे होंगे, क्योंकि दोस्तों ये एक ऐसी खतरनाक सेटिंग है ना जो आपके फ़ोन में बिना आपको बताए कोई भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकती है। यानी कि अगर आपने इस सेटिंग को Chrome browser में ऑन कर रखा है तो इसका मतलब ये है कि भाई आपके Chrome browser में कभी भी आप ब्राउजिंग कर रहे हो तो कोई भी एप्लीकेशन आपके फ़ोन के अंदर इंस्टॉल हो सकता है और वह एप्लीकेशन आपके फ़ोन के बैटरी बैकअप को पूरी तरह से डैमेज कर सकता है। खतरनाक है, है ना? ऐसे एप्लीकेशन आपको भी पता है। तो ऐसे में आपको करना क्या है, ये जो इंस्टॉल अनोन ऐप्स वाला सेटिंग है इसे बिना सोचे समझे हमेशा आपको अपने Chrome browser के अंदर बंद करके रखना है। लाइक आप यहाँ पर देख सकते हो, इसे कभी भी दोस्तों आपको ऑन नहीं करना है। अगर आपको ज़रूरत है तो आप इसे ऑन कर लीजिए, उसके बाद काम होने के बाद आपको इसे बंद करके रखना है, समझ रहे हो? नहीं तो दोस्तों क्या होगा, कभी भी आप ब्राउजिंग कर रहे होंगे, पीठ पीछे दोस्तों आपके फ़ोन में एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा, समझ रहे हो? तो इसीलिए आपको इस सेटिंग को बंद करके रखना है। तो टोटल दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको लगभग पाँच सेटिंग बताए हैं। ये पाँच ऐसे खतरनाक सेटिंग है जो Chrome browser के अंदर दिए हैं, जिसके इस्तेमाल करके आप अपने फ़ोन के जो बैटरी बैकअप है उसे बढ़ा सकते हैं। तो इसके लिए दोस्तों बस आपको करना क्या है, इस video को यार लाइक करना है, क्योंकि इतनी कमाल की video लाया हूं तो प्लीज़ यार लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को ऑल पे कर दो और हो सके तो यार इस video को ना अपने फैमिली मेंबर्स के साथ जरूर शेयर करना। Thank you दोस्तों, bye bye and take care.